मैं तुम्हारे सभी लोगों के रक्षा करूंग। कृष्ण और बल्राम जी ने उस यंत्र को रखकर महामाया का मुंत्र किया। महामाया का मुंत्र करने के बाद दुने महामाया से प्रत्रा की कि महामारी रक्षा करो। तो मय नाम का एक राक्षस था। जो राक्षषय सूंग का शिल्पकार जिसा है डेवताशOOOO की शिल्पकार है, वैसे राक्षषव्ण में भी शिल्पकार है, इसका नाम था मय tut माह मया निए म ऐसे कहा कि मेरे क्रृष्ण मेरे कर रहा है , वह महिमाय का मंद्रिप कर रहा ह। उसकी यंत्र की स्थापना है, उसके पास से वह यंत्र लेकर तू आकाश में उड़ दिया, और जहां कृष्ण के लिए ऐसा गाउं बसा दे, ऐसा शहर बसा दे, जहां कोई राक्षस आ ही सकता, जहां मेरा यंत्र है, महा राक्षस का प्रविश्ण ही हो सकता, ऐसे जब है समझर के बीच टिले में उन्होंने दौरकाधिश का उस शहर उस नगर को स्थापन किया, एक ही रात में, एक ही रात में स्थापना किया, तब कृष्ण ने, कृष्ण नो जब प्राटना कर रहे थे, तो महा माया ने कहा, है कृष्ण तू बोल, कि तेरे शहर में, तेरे उन्होंने उस रात में उस महा माया मंत्र का उच्छरण किया, और सुछ जब आम खुल कर देखते हैं, तो इस सारे मथुरा के लोग दौरका में थे, दौरका का है, गुजरात में, और मथुरा का है, यूपी में, उत्रपदेश में, उस महा माया की इतनी सिष्ठता थी, कि और सुरक्षित हो गए, और कृष्ण भी निश्चिंत हो गए, कि आप राक्षसों का आउगरम में मत्रवा, जरासन दादी को में देख लेता हूं, और उन्हें जरासन दादी का, कैसा मारा, ये भागवत में उसकी कताएं हैं, भीम सेंजी न मारा है, उनको कैसा मरवाया, ये सारी बहुत बड़ी कानिया हैं, वो बात अलगते हैं, लेकिन ये महा माया की वह स्रिष्टा थी, जिसके उपासक भावान स्रिकृष्ण भी थे, और उन्हें अपने जंदा की रक्षा की थी, तब महा माया ने कहा, कि ये सिंत्रकी जो अपने घर में रखके पूरा करता है, वह अपने गाउं का, अपने शेर का स्रिष्ट राजा कहलाए जाएगा, जो इस मंत्र को करता है, उसको राज्यपत निश्चित रुप से प्राप्त होगा, तब महा माया की इस अशिरवास से, उस इंत्रकी कृपा से, जो महा माया ने कृष्ण को दी थी, आज तक, आपने लिया है, यहां उच्छित गड़ के लोग जितने भी लोग हैं, और आपको नवारणों मंत्र को छोड़कर किसी ने महा माया का मंत्र दिया, यह बात मैं इसलिए कि रहा हूं, किसे मुझे ढूंडने के लिए महा माया क्षेत्र को या इसकी महत्ता को देखने के मंत्र दूंडने के मंधिर है, तो उस जंगनाजी के मंदिर के बाद, यहां की स्थापना और आपनाया、 क्षेत्र देवता इसलिए और महा-माया, मंत्र को रास municipality के साथ अफने स्थापन किया, श्थैसे लिए 76 मोझे दूट, किसी को नहीं बताई और उस मंत्र को भी किसी ने किसी को नहीं बताई और शुक्रवार का दिन है जो राक्षासों के गुरू शुक्र जी का वार है और आज माता के पुझा विशेश रूप से की जाती है आज हम ऐसे ही महामाया का क्षेत्र में आये हैं और पहली बार महामाया का यंत्र और महामाया का मंत्र में ने हम साधकों के लिए जो यहां आये हैं वी दिवेता को प्राप्त करें जो राज्य की प्राप्ति चाहते हैं जो धन की प्राप्ति चाहते हैं जो आईश्वरे चाहत कि मैंने यह साध्मा और यंत्रस्रिष्टा के साथ आपको प्रदान किया मैं पहले गुरुपादु का सिद्धी दिवस्का वह आज की विश्ष्ष्था की पादुकाओं का पूजन आपके साथ संपन्न करूंगा उसके बाद उस महामाया मंत्र को और महामाया एंत्र को केवल मुहाई पूछने पर ही दूँगा जो लोग प्रार्खना करते दोर से कहते हैं कि सायम समय में ही गुरुपादुकाओं का पूजन करना चाहिए सुभा से हम जितना भी हो सके हमार से श्दाण आधीश सर्द recelint कर आकर सफेद वस्तर पहन कर गुरुपादुकाओं का आज पूजन कर जो अपने घर में गुरुपादुकाओं की स्थापना करता है उसको हर वर्ष उस गुरुपादुका को इन गुरुपादुका सिद्धी दिवस के दिन जो उसी मंत्र के साथ पोजा करता है उसके घर में गुर्व की स्थापना निश्चित रूप से होती ही है ऐसा का गया है अभी मैं आपको एक पंधरा मिनिट का समय देता हूँ जिनके पास गुरुपाद काएं नहीं है और मेरे साथ गुरुपाद काउं की पूजन संपन करें और अपने घर में गुरुपादुकाओं को आज की दिन मार्क शुर्ष लेतिया को स्थापन करें और वो से भी प्राप्त करें कि तुम्हारे गुरुमें गुरुजी का वास है यह आप अन्भू करें ऐसे ही इच्छा रखता हुआ पहले गुरुपादकाओं का मंत्र और साजना आपके साथ करवाँगा, मैं भी आपके साथ करूँगा, आप सभी लोग उनको 15 मिनिट का समय देता हूँ, गुरुपादकाओं के इंतरफ ला ले, तब तक मैं यहां तैयारी करता हूँ, पहले गुरुपादकाओं का सिद्धि पूंहा आशिरवात देता हूं कि आूंपने सबी को ने तो गुरू मंतर दिक्षा लेए होगी नहीं लिए हैं तो मैं गुरु पूजन करते सामें आपको इपरता कि प्रतान करूंगा। अशिरवात कि आप गुरू मैं हो गुरुजी Mess 밑 आपके कमें वास हो और आप जो भी शाज़ना करते हैं, उस शाजना के सिष्ठता आपको प्राप्त होगिए, ऐसा है हम आज के दिन, यहां जब आप आये हैं, तो इसकी विंशच्ता, आप प्राप्त करें, मैं आपको पना अशिरवाद देता हूँ, गुरुपादुकाउं का पूजन का विधा यहां आपके सामने बैटकर ही मैं संपन्न करूंगा आप मेरे साथ संपन्न करें